हेलो फ्रेंस, आज हम बात करेंगे ग्रहन 2019 की, साल 2019 में प्रिथवी पर कुल 5 ग्रहन दिखाई देंगे, इनमें 3 सुरे ग्रहन और 2 चंद्र ग्रहन होंगे, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि साल 2019 में कब-कब सुरे ग्रहन होगा और कब-कब चंद्र ग्रहन, ले जब एक खगोलिय पिंड की छाया दूसरे खगोलिय पिंड पर पढ़ती है तो ग्रहन घटित होता है हाला कि ये पुर्ण और आंशिक ग्रहन समेत कई प्रकार के होते हैं जोते शास्त्र में नौ ग्रहों का बड़ा महत्व है इनमें सूरिय और चंद्रमा भी आते हैं इसी वज़े से सूरिय और चंद्र ग्रहन का महत्व बढ़ जाता है ऐसा माना जाता है कि कोई भी ग्रहन घटित होने से पहले ही उसका असर दिखना शुरू हो जाता है और ग्रहन समाप्त होने के बाद भी इसका प्रभाव कई दिनों तक देखने को मिलता है साल 2019 के पहले महीने यानि जन्वरी में ही एक चंद्र और एक सूरी ग्रहन घटित होंगे 6 जन्वरी 2019 को पहला सूरी ग्रहन दिखाई देगा और 21 जन्वरी को चंद्र ग्रहन वहीं 2 जुलाई को साल का दूसरा सूरी ग्रहन और 16 जुलाई को चंद्र ग्रहन दिखाई देगा इसके बाद 26 दिशमबर को साल का तीसरा और अन्तिम सूरी ग्रहन दिखाई पड़ेगा क्या आब जानते हैं कि सूरी ग्रहन कब होता है खगोल शास्त्र के अनुसार जब सूरी और पृत्वी के मध्ध में चंद्रमा आ जाता है तब यह पृत्वी पर आने वाली सूरी की किर्णों को रोपता है और सूरी पर अपनी छाया बनाता है इस स्थिती को सूरी ग्रहन कहा जाता है अब जानते हैं कि चंद्र ग्रहन कब ह जब सूरी और चंद्रमा के बीच पृत्वी आ जाती है, तो यह चंद्रमा पर पढ़ने वाली सूरी के करणों को रोबती है और उसमें अपनी छाया बनाती है। इस स्थिती को चंद्रग्रहन कहा जाता है। ग्रहन के दौरान नाकरात्मक और हानिकारक उर्जा उत्पन होती है। इसलिए ग्रहन की समय हमें आवश्रक सावधानी जरूर बरतनी चाहिए। साल 2019 में ग्रहन की समय हमें कौन-कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए। साथ ही आने वाले साल की हर एक बड़ी और छोटी घटना के विशे में जानकारी हासिल करने के लिए जोड़े रहे एस्ट्रोसेज टीवी के साथ धन्यवाद